हेलो दोस्तों, आप देख रहे हैं TheAutoman और आज हम बात करेंगे रेल प्रेशर सेंसर के part 2 के बारे में। part 2 में हम देखेंगे इस रेल प्रेशर सेंसर में जो कपलर लगता है उसमें कपलर लगाने के बाद कितना वोल्टेज आना चाहिए, कपलर निकालने के बाद कितना वोल्टेज आना चाहिए, और हमारे ये जो तीन वायर दिख रहे हैं इन तीन वायर में से कोई भी वायर टूट जाता है तो क्या फॉल्ट कोड आएगा, और तीनों आपस में कोई भी किसी के साथ टच हो जाता है तो क्या फॉल्ट कोड आएगा, और बीच वाला जो वायर है वो किस चीज़ का है, इधर किनारे का वायर किस चीज़ का है, इस तरफ के साइड वाला वायर किस चीज़ का है। तो ये हमारा दूसरा वीडियो है फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर के बारे में। तो अब हम वीडियो शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख पा रहे हैं इस वीडियो के अंदर कि ये हमारा ईसीएम है। ईसीएम के अंदर दो कपलर हैं, एक बड़ा है एक छोटा है। बड़े वाले को J2 coupler बोलते हैं, छोटे वाले को J1 बोलते हैं। और छोटे वाले में से जो J1 का कपलर निकला है उसी के अंदर हमारा रेल प्रेशर सेंसर का वायर आया हुआ है, ये इस तरह से। पहले हम देखेंगे कि कपलर फिटिंग में ये जो वायरिंग का कपलर है ये हमारे फ्यूल रेल प्रेशर सेंसर के अंदर जब फिटिंग होता है तब तीनों वायर पे किसमें कितना वोल्टेज आना चाहिए। ये जो सफ़ेद वायर है, किसी गाड़ी में लाल भी हो सकता है, ये एक तरफ जो सफ़ेद वायर दिख रहा है या लाल वायर दिखेगा उसमें पाँच volt का करंट आएगा refrence voltage ईसीएम को सॉरी नो अपना रेल प्रेशर सेंसर को चलाने के लिए। फिर जो बीच वाला वायर दिख रहा है ये पीला वायर है, इसके अंदर बीच में कोई भी वायर हो सकता है, कलर चेंज भी हो जाता है। बीच के पीले वायर में जानकारी ईसीएम को सिग्नल वायर है, ईसीएम में जानकारी जाएगी कि हमारे फ्यूल रेल प्रेशर पे कितने वोल्टेज का सिग्नल आ रहा है, मतलब हमारे कॉमन रेल में कितना फ्यूल का प्रेशर है उसकी जानकारी यहाँ से जाएगी ईसीएम को। और ये जो काला वायर दिख रहा है ये भी ईसीएम से ही आता है, इसमें ground आएगा। मतलब कुल मिला के हमारे जो तीन वायर हैं इसमें से एक ये जो सफ़ेद वाला है ये refrence voltage है, इसमें पाँच volt आएगा कपलर फिटिंग में, और जीरो पॉइंट फाइव यानी आधा volt का पीले वायर में signal जाएगा, ये पीले वायर में signal जाएगा ईसीएम में। और ये अर्थ का वायर है, अर्थिंग का, बैटरी से जो अर्थिंग आती है वो है, लेकिन ये ईसीएम में से आती है। ये ground जिसे बोलते हैं हम, ये काला वायर, इसमें ground आएगा ईसीएम से।
ये तीनों वायर ईसीएम में ही लगे होते हैं, जे वन कपलर में, ये हमारे जे वन कपलर में, और जे वन कपलर से ही यहाँ पे पाँच volt का refrence voltage आएगा और यहाँ से आधे volt का फिटिंग में signal जाएगा अगर गाड़ी हमारी बंद है तो भी चाबी ऑन करने पे। और इस काले वायर में ground ईसीएम से ही आएगा, जो कॉन्टिन्यूटी चेक करने पे बैटरी से भी बीप बजेगी और इंजन के ऊपर भी प्रोब लगाएंगे और यहाँ लगाएंगे, कॉन्टिन्यूटी चेक करने पे बीप बजेगा, मतलब इसमें ground आएगा। अभी हमने देखा कि अगर कपलर लगा हुआ हो और चाबी ऑन करेंगे, इग्निशन ऑन करेंगे तो हमारे किस वायर पे कितना वोल्टेज आना चाहिए उसका देखा हमने। अब हम देखेंगे कि कपलर निकालने के बाद, कपलर अगर हम निकाल दें Rail_Pressure_Sensor से तो किस वायर में कितना वोल्टेज आना चाहिए। तो ये जो वाइट कलर का वायर दिख रहा है जिसमें पाँच volt आ रहा था कपलर लगे हुए में, ये हमारे Fuel Rail_Pressure_Sensor को चलाने के लिए वो पाँच का पाँच ही रहेगा सफ़ेद वायर में। और ये इस काले वायर में हम देख पा रहे हैं कि जो अर्थिंग आता था हमारे Fuel Rail_Pressure_Sensor को चलाने के लिए, वो अर्थिंग उतने का उतना ही रहेगा, मतलब इसमें नेगेटिव आता है, इसमें पॉजिटिव आता है, ये हमारे Fuel Rail_Pressure_Sensor को चलाने के लिए। लेकिन ये जो signal वायर है पीला वाला, बीच का जो पीला वायर देख पा रहे हैं आप, इसमें फ़र्क आएगा। कपलर को निकालने के बाद चाबी ऑन रखेंगे और कपलर को निकालेंगे तो पीले वायर में जो लगे हुए में, कपलर लगे हुए में जो 0.5 volt का करंट आ रहा था बंद गाड़ी में, अब वो बंद गाड़ी में पाँच volt हो जाएगा कपलर निकलने के बाद। कपलर निकलने के बाद ऐसा क्यों होता है? क्योंकि यहाँ से जो signal लेना है वो signal लेने के लिए इस पीले वायर के अंदर हमारा ईसीएम जे वन कनेक्टर के उसी पीले वायर में पाँच volt का सप्लाई देता है, जो यहाँ से वही उसी के माध्यम से signal जाता है। तो जब कपलर निकाल देंगे तो इस पीले बीच वाले वायर में पाँच volt का करंट आना चाहिए। एक बार हम फिर से देखते हैं, कपलर लगे हुए में सफ़ेद में पाँच volt आएगा, काले में ground आएगा, पीले में 0.5 volt का करंट आएगा कपलर लगे हुए में। कपलर को निकालने के बाद सफ़ेद वायर में पाँच volt का करंट आएगा, काले में अर्थिंग आएगा। लेकिन वायर जैसे ही कपलर को हमने निकाला तो 0.5 volt का जो करंट आ रहा था आधे volt का पीले वायर में, वो हमारा पाँच volt का हो जाएगा। इसका मतलब ये हुआ कि कपलर निकालने के बाद हमारी वायरिंग बिल्कुल सही है। और जो पहले हमने देखा कपलर लगाने के बाद कपलर लगाने के लगा हुआ में यहाँ वायर, सफ़ेद वायर पे पाँच volt, पीले पे 0.5 volt मतलब आधा volt और काले पे ground. ये स्थिति अगर होती है तो हमारी वायरिंग बिल्कुल सही है। अब हमें Rail_Pressure_Sensor को चेक करना है। तो Rail_Pressure_Sensor आप बदल के भी देख सकते हैं, लेकिन उसके पहले हमें वायरिंग को चेक करना है कि हमारी वायरिंग बिल्कुल सही है कि नहीं है। अब हम देखेंगे Fuel Rail_Pressure_Sensor को एक ड्राइंग के माध्यम से कि कपलर फिटिंग में किस वायर पे कितना वोल्टेज आना चाहिए, कपलर खुला हुआ है तो किस वायर पे कितना वोल्टेज आना चाहिए। अगर कपलर क्लोज है, बंद है और इग्निशन चालू है, चाबी ऑन रखेंगे तो हमारे पहले वायर में ground आएगा, दूसरे वायर में 0.5 volt का signal आएगा, तीसरे वायर में 5 volt का ही 5 volt का पूरे 5 volt का refrence voltage आएगा। अगर हम कपलर को खोल देते हैं तो पहले वायर में ground आएगा, दूसरे वायर में जहां 0.5 volt का करंट आ रहा था उसमें अब 5 volt का पूरा करंट दिखाएगा, और तीसरे वायर में पहले भी 5 volt का आ रहा था और कपलर खोलने के बाद भी 5 volt का आएगा। कपलर फिटिंग में और कपलर खुले हुए में तीन वायर वाले Fuel Rail_Pressure_Sensor में क्या फ़र्क है, तो सिर्फ फ़र्क इतना है कि जो signal आधे वोल्टेज का आ रहा था कपलर लगे हुए में, वो आधे volt का signal जो है 5 volt में कन्वर्ट हो जाएगा कपलर खोलने के बाद। और अगर ऐसा होता है कपलर फिटिंग में और कपलर खुले हुए में तो हमारा वायरिंग बिल्कुल सही है। जैसा कि आपने देखा कि कपलर लगाने के बाद और कपलर निकालने के बाद हमारा वायरिंग सही है कि नहीं है उसे पता करना है तो हमें किस तरह से चेक करना है, और ये मल्टीमीटर से ही चेक करना रहता है। और 4 पिन का अभी हमारे पास 4 पिन का Rail_Pressure_Sensor नहीं है, ये 3 पिन वाला ही है। 4 पिन वाला भी ठीक इसी तरह से काम करता है जैसे 3 पिन का Fuel Rail_Pressure_Sensor काम करता है। ये जो हम बी एस सिक्स की अश्वमेघ इंजन जो आता है बी एस सिक्स में अश्वमेघ, जिसमें फ्यूल सप्लाई सिस्टम क्यूमिन्स का आता है, जिसे छप्पन सौ सी सी इंजन भी बोलते हैं अश्वमेघ का, उसके अंदर ये Fuel Rail_Pressure_Sensor 4 वायर का आता है। बस वो चौथा वायर जो है वो फ्यूल का टेम्परेचर ECM को बताने का काम करता है, जिसकी मदद से ECM गाड़ी को चलाने का काम करता है। तो इस तरह से हमने देखा कि हमारा Rail_Pressure_Sensor सही है या ख़राब है, या उसका वायरिंग सही है या ख़राब है, किस तरह से पता करना है, तो हम इस तरह से पता कर सकते हैं।